हेलो फ्रेंज, मैं हूँ डॉक्टर अब्दुल मुवी ए मुंडेवडी, मुंडेवडी आयरवडी क्लिनिक से आज के इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे पीट का दर्द कैसे कम किया जाए, कैसे ट्रीट किया जाए अबी पीट का दर्द जो है बहुत कॉमन बीमारी है और इससे work, performance और quality of life काफी बुरी तरह से अफेक्ट हो सकता है अक्सर हर 10 individuals में से 8 को कभी न कभी पीट का दर्द तो होता ही अग के जिन्दगी में अबी पीट का दर्द का दर्द का काफी complex है इसके अदर vertebral bones, discs, spinal cord, nerves, cartilages और muscles है यह conversion जो है backbone को काफी मजबूत बनाता है लेकिन at the same time यह mobile भी रहता है जिससे movement body के अच्छे से हो सकती है in a supported way अबी back pain जो ही अलग-अलग रह सकता है इसमें acute, chronic और recurrent team type के हैं और यह जब तीन महने से ज़्यादा होता है तो इसको chronic कहा जाता है back pain को फिर से अलग-अलग तीन प्रकार में बोल सकते हैं जैसे एक survival case जिसको गरदन का जो दर्द है वो उपर अपर back pain है थोरा से कि यह middle back pain है और लंबार या lower back pain है अब इसमें भी lower back pain हो nearly 80% रहता है सभी back pains में मिलाकर अब इसके अंदर इसको treat कैसा किया जाए तो अकसर over the counter जो pain management के medicines रहते हैं इसे back pain कम कर सकते हैं उसके साथ साथ आराम थोड़ा time करना और ठंडा या गरम से देना ये इससे काफी लोगों को फरक पड़ जाता है जरूरत पड़ी तो prescription drugs डॉक्टर के पास से ले सकते हैं अब इसके अंदर क्या होता है तो non-steroid, anti-firmative drugs, muscle relaxants और neuromodulators करके कुछ है लगले टाइक्स की medicines जो डॉक्टर्स यूज करते हैं अगर बहुत chronic हो गया और बहुत severe pain हो गया तो फिर दॉक्टर्स local injections देते हैं या surgery करते हैं अब इसके अलब आक्योपंक्चर, massage, biofeedback therapy, laser therapy, electrical nerve stimulation और इस तरह के दूसरे non-surgical spine treatments कही हैं जिससे chronic back pain में काफी अच्छा फरक पड़ सकता है इसके अलब आइरिविक medicine जो है आइरिविक treatment भी कुछ महिने दे सकते हैं जिससे सूजन, डरत, stiffness कम कर सकते हैं जो discs, cartilage, bones को rebuild मजबूत बना सकते हैं और जो bones damaged हो है, vertebral को heal कर सकते हैं अब इसमें diagnosis क्या है और back pain का cause क्या है ये depend करता है इसके उपर तो उसके साब से नियर ली आइरिविक medicine चार से आट मेने तो कम से कम लेना पड़ता है लेकिन इसके अदर self-medication ना करे इसके अलावा कुछ red flags हैं जहां पर immediate treatment लेना ज़रूरी है और इसमें symptoms क्या-क्या है अगर दर्द कम नहीं हो रहा है या फिर additional symptoms है जैसे sensation impaired हो गया या बहुत जादा severe pain है या pain बढ़ता जा रहा है incontinence है, bowel control चला गया या limb weakness है या paralysis है fever है या unexplained weight loss है यह सब red flags है जब treatment खूद नहीं करना चाहिए तुरण medical help लेना चाहिए अब यह सब discuss करके हम थोड़े से कुछ simple steps, precautions, lifestyle changes और home remedies का discuss करेंगे जो back pain पीट के दर्द को treat करने में काफी useful होता है यह तो इसमें first point है कि अपना posture हम जो बैठता है वो कैसकी सतरह से बैठता है यह important है तो जब हम बैठेंगे तो supportive chair का इस्तेमाल करें जहां पे अपने hips जो है knees से उपर है जो बहुत low chairs रहते हैं जैसे sofa इसको avoid करें neck को और feet को upright position में रखें और neck आगे जुके नहीं desk पे काम करने के time पे twisting movements करना नहीं चाहिए और इसके लिए जो अपना keyboard mouse और telephone है यह सब नजदीक रखना चाहिए हमारे elbows जो है वो desk height पे रहना चाहिए और chair जो है बिल्कुल उसके straight अंदर रहना चाहिए अपनी जो राइटिंग जो लेवल है उसके निशे अभी ज़रूरत पड़े तो back में टॉबल या कुछ रख सकते हैं छोटा सा pillow रख सकते हैं support के लिए इसके अलबाद जब driving करते हैं तो बीच-बीच में प्रेक लेना चाहिए और car से निकल के थोड़ा टहलना चाहिए और इसके लिए सही जंग से पैरों का leg muscles के इस्तेमाल करें back का ने और सही जंग से इसके illustrations online मिलते हैं कि किस तरह से जुखके वजन उठाना चाहिए तो सही तरीका अपना है और अगर वजन ज्यादा है तो सिधा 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 the health legacy के अभी second point is foam rollers, foam rollers ऐसे चीज हैं जो back में लगा के उसके लिए self massage यूज कर सकते हैं अपनी body weight को यूज करके और इससे pain काफी हद तक कम होता है इसके अलावा जैसे मैंने पहले कहा के ठंडा या गरम सेख दे सकते हैं तो यूजिली ठंडा जो है आइस का बरफ का सेख जो है फर्स 40-72 आर्ज में करना चाहिए और उसके बार में heat का use करना चाहिए दोनों भी जो है कम से कम 15-20 मिनिट दिन में 2-3 बार करना चाहिए लेकिन skin इसमें अहाम नो हो इसका ध्यान रखे अभी diet के बार में सोचना बहुत important है balance right लेना चाहिए ताकि feet अपने आपको strengthen करे और repair करें anti-inflammatory foods जो है यह लेना चाहिए इसके अंदर whole grain foods fruits vegetables है green leafy vegetables है fiber foods है दही है spices को यूज कर सकते हैं जैसे turmeric है अदरक है green tea है और काला mirich जो है यूज कर सकते हैं जो inflammation बढ़ाने वाले जो है refined flourata जो है यह gluten है refined sugars, trans fats, saturated fats, red meat यह inflammation बढ़ा सकते हैं दूदनी तो बहुत common है जो back sprains के लिए muscle sprains के लिए यूज करते हैं ginger green tea भी इस्तिमाल कर सकते हैं, vitamin D यूज कर सकते हैं जिससे bone और wheat का दर्द काफी कम कर सकते हैं अगला important point है कि smoking टूरंट बन कर देना चाहिए, smoking से discs को जो blood flow है वो कम करता है इसके वाज़े से disc degeneration हो सकता है और smoking से calcium absorption भी कम हो सकता है और new bone गुरों जो हरूँ जाती है, इससे risk of fractures बढ़ता है, osteoporosis के वाज़े से जो है back strain होने के chances या fracture के chances कम होते हैं इसी तरह से नीन अच्छी मिलना चाहिए, कम से कम 6-7 घंटे नीन मिलना चाहिए और नीन मिलने से mind और muscle relax होता है, muscular strain और spasm भी कम हो जाता है, pain perception कम होता है अभी अगर जिनको नीन न बरावर न मिलती हो तो यह लोग vitamin C, vitamin B6, melatonin, L-thiamin और valerian जैसे medicines का यूज़ कर सकते हैं mindful meditation भी help कर सकता है अभी sleep position काफी important है, जो है गादी सही डंग का support देना चाहिए हमारा सोने का तरीका भी जो है वो सही डंग से होना चाहिए, ताकि spine जो है straight position में रहे दोनों भुटनों की बीच में पिलो ले सकते हैं और सेर की नीचे भी छोटा पिलो ले ताकि बहुत जादा out of position spine नहीं जाए next point is stretching जो है यह तो बहुत important है, इसमें stretching से muscles tendons लिकामेंट जो है यह जो support करते है spine को, इससे strength आती है तो इसका फायदा यह होता है stretching का कि जो muscles में tension है वह कम हो जाता है और इससे दर्द कम हो सकता है range of movement और overall mobility जो है बढ़ती है इसके अलवा stretching में जो है risk of disability भी जो है back pain क्यों काफी कम हो जाती है तो यह beat का दर्द जो है इसके में लिए exercises कौन से beneficial है तो knee to chest stretch, modified cobra, standing hip stretch, seated spinal twist, pelvic tilt and glued bridges यह सब useful है और इसके सब information इंटरेट पे मिल जाती है इसी तरह से hot tub bath और swimming और water exercises भी back pain के लिए काफी useful है अब इस stress manage करना चाहिए क्योंकि stress से beat का धर्द बढ़ सकता है और उसी तरह से stress को कम करेंगे और तो pain perception काफी कम हो जाएगा इसके लिए relaxation techniques यूज़ करना चाहिए जैसे meditation है, deep breathing है, stretching, seizure yoga तो योगी आसन जो है यह भी काफी useful होते हैं back pain को reduce कम करने में, reduce करने में और prevent करने में भी तो इसमें योगी आसन कौन से हैं, तो भुजंगासन, पष्यमुत्तान आसन, उष्ट्रासन, धनुरासन और सेतुबंदासन यह काफी useful है इसके सब details और इसके images वगरे जो है online मिल जाते हैं या फिर कोई yoga classes join कर सकते हैं अभी back pain pregnancy में भी ज्यादा हो सकता है क्योंकि बॉड़ी की ligament से भी यह soft हो जाते हैं labor के लिए और यह जो है इसके वज़े से lower back और pelvis पे strain ज्यादा आता है और इससे back pain हो सकता है तो इसके अदर जो अभी तक जो मैंने भी methods बताया है जो भी exercises बताया है इने वो थोड़ा सा ज्यादा संबाल कई है प्रेग्नेंसी में भी यूज़ कर सकते हैं तो इस तरह से जो back pain है इसको combination आराम का, medicines का, diet का, exercises का यह सब इस्तेमाल करके pain जो है long term basis पे control कर सकते हैं अभी इसमें जरूरी है कि कोई qualified or medical qualified or experienced medical practitioner इसकी diagnosis करे और siding से treatment बताये और उसकी यह साथ-साथ जो long term planning करनी है exercises की वगरे यह भी advice लेके करना चाहिए ध्याम मेर है कि जिससे एक पर इनसान को जो जो चीज़ वाइदा दे वो दूसरे को जरूरी नहीं है इसी तरह से back pain की अलगलग जो बीमारियां है अलग-अलग stages में एक इंडिविजिन में भी अलग-अलग treatment रह सकता है लेकिन इतना एक established fact है कि अगर एक effective exercise program हम adopt कर लें back pain को treat करने के लिए तो उसको जो back pain का structure और function है यह long term basis पे preserve किया जा सकता है तो friends एक short description हुआ back pain को treat करने का, reduce करने का और उसको किस तरह से किया जाए यह short description हुआ मिलते हैं अगले वीडियो में, good bye